आज तृणमूल कांग्रेस ने बता दिया है कि टीएमसी का मतलब तानाशाही मानसिकता और कल्चर बन चुका है। Mamata Benerjee की सरकार की प्राथमिकता बेटी को न्याय दिलाओ नहीं, बल्कि सबूत मिटाओ, बलात्कारी बचाओ और किसी प्रकार से सत्य की आवाज दबाओ है। और इसी दिशा में कदम बढ़ाते हुए Mamata Benerjee ने आज पत्रकारों को जेल में डालने का भी एक प्रावधान लाया है, जिसमें कि दिखाई देता है कि Mamata Benerjee किस प्रकार से चाहती है कि अगर कोई भी बलात्कार के मामले में बेटी को न्याय दिलाने के लिए रिपोर्टिंग करे, केस के ऊपर लिखे, न्याय की मांग करे, अपराधियों के खिलाफ लिखे, तो ऐसे पत्रकारों को तीन से पांच साल की सजा हो जाएगी। मतलब कि पत्रकार अपने संवैधानिक अधिकार का भी इस्तेमाल ना करे, पत्रकार अपने बोलने की आज़ादी का इस्तेमाल ना करे। आज संविधान बचाओ की जो ब्रिगेड है इंडिया अलायंस की, वो पूर्ण तरीके से खामोश है। बोलने की आज़ादी, पत्रकारिता की आज़ादी के ऊपर लगातार लेक्चर देने वाले लोग भी गायब हो चुके हैं। सवाल ये बनता है कि Mamata Benerjee बंगाल में दीदी की तरह कम और ईदी अमीन की तरह ज़्यादा पेश आती है। पहले ही दिन से हमने देखा कि कैसे उन्होंने फुटबॉल मैच कैंसिल करवा दिए, जो डॉक्टर आंदोलन कर रहे थे उनको तालिबानी ट्रांसफ़र ऑर्डर मिला, फिर वो वापस हुआ। डॉक्टर्स को Kolkata पुलिस नोटिस थमा रही थी, उनको धमका रही थी। नबन्ना अभियान में किस प्रकार से अत्याचार किया गया प्रदर्शनकारियों पर, वो भी हमने देखा। इतनी व्यवस्था यदि मेडिकल कॉलेज में की जाती तो अलग व्यवस्था हो जाती। जिस प्रकार से हमने देखा है कि पश्चिम बंगाल की सरकार ने हर संभव प्रयास किया, उनके मंत्रियों ने हर संभव प्रयास किया कि प्रदर्शनकारियों को धमकाए, डराए। आज तृणमूल कांग्रेस ने बता दिया है कि टीएमसी का मतलब तानाशाही मानसिकता और कल्चर बन चुका है। Mamata Benerjee की सरकार की प्राथमिकता बेटी को न्याय दिलाओ नहीं, बल्कि सबूत मिटाओ, बलात्कारी बचाओ और किसी प्रकार से सत्य की आवाज दबाओ है। और इसी दिशा में कदम बढ़ाते हुए Mamata Benerjee ने आज पत्रकारों को जेल में डालने का भी एक प्रावधान लाया है, जिसमें कि दिखाई देता है कि Mamata Benerjee किस प्रकार से चाहती है कि अगर कोई भी बलात्कार के मामले में बेटी को न्याय दिलाने के लिए रिपोर्टिंग करे, केस के ऊपर लिखे, न्याय की मांग करे, अपराधियों के खिलाफ लिखे, तो ऐसे पत्रकारों को तीन से पांच साल की सजा हो जाएगी। मतलब कि पत्रकार अपने संवैधानिक अधिकार का भी इस्तेमाल ना करे, पत्रकार अपने बोलने की आज़ादी का इस्तेमाल ना करे। आज संविधान बचाओ की जो ब्रिगेड है इंडिया अलायंस की, वो पूर्ण तरीके से खामोश है। बोलने की आज़ादी, पत्रकारिता की आज़ादी के ऊपर लगातार लेक्चर देने वाले लोग भी गायब हो चुके हैं। सवाल ये बनता है कि Mamata Benerjee बंगाल में दीदी की तरह कम और ईदी अमीन की तरह ज़्यादा पेश आती है।
पहले ही दिन से हमने देखा कि कैसे उन्होंने फुटबॉल मैच कैंसिल करवा दिए। जो डॉक्टर आंदोलन कर रहे थे उनको तालिबानी ट्रांसफ़र ऑर्डर मिला, फिर वो वापस हुआ। डॉक्टर्स को Kolkata पुलिस नोटिस थमा रही थी, उनको धमका रही थी। नबन्ना अभियान में किस प्रकार से अत्याचार किया गया प्रदर्शनकारियों पर, वो भी हमने देखा। इतनी व्यवस्था यदि मेडिकल कॉलेज में की जाती तो अलग व्यवस्था हो जाती। जिस प्रकार से हमने देखा है कि पश्चिम बंगाल की सरकार ने हर संभव प्रयास किया, उनके मंत्रियों ने हर संभव प्रयास किया कि प्रदर्शनकारियों को धमकाए, डराए।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।